ईद आ रही है, इसी खुशी में sheer khurma बनाना तो बिल्कुल बनता है। मैं जब भोपाल में रहा करती थी तब हमारे घर के बगल में एक आंटी रहती थी। ईद सेलिब्रेट करने के लिए हम हमेशा उन्हीं के यहाँ पर जाते थे। तो जब भी वो sheer khurma बना रही होती थी तो हम उनके साथ ही खड़े होते थे देखने के लिए कि एग्जैक्टली वो कर क्या रही हैं। <laughs> वही रेसिपी आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। चलिए फिर फटाफट से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम ड्राई फ्रूट्स को सोक करेंगे, जिसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है 10 से 12 बादाम, एक बड़ा चम्मच चिरौंजी, मिल जाए तो ज़रूर लीजिए। 10 से 12 यहाँ पर मैंने पिस्ता लिए हैं, 10 से 12 काजू और 10 से 12 किशमिश ली है। 15 मिनट के लिए हमें इन्हें गर्म पानी में भिगोना है। समय अगर आपके पास में ज़्यादा है तो आप इसे रात भर के लिए भी भिगो सकते हैं। चलिए अब दूध को हमें उबालना है। तो यहाँ पर मैंने 1 लीटर फुल क्रीम दूध का यूज़ किया है। दूध आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाई फ्लेम पर हमें दूध में उबाल आने देना है। मैंने यहाँ पर फुल क्रीम दूध का यूज़ किया है, इससे ये काफ़ी क्रीमी बनकर तैयार होगा। तो देखिए 5 मिनट के अंदर अंदर ही दूध में बहुत अच्छा उबाल आने लग गया है। फ्लेम को अब हम कर देंगे मीडियम पर और मीडियम फ्लेम पर ही इसे 5 से 7 मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे और बीच-बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे। तब तक हम यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स चेक कर लेते हैं। ये देखिए बादाम को मैंने छील कर इस तरीके से काट लिया है, पिस्ता के भी छिलके निकाल दिए हैं, उसे काट लिया है, काजू को भी छोटा-छोटा काट लिया है, किशमिश और चिरौंजी को मैंने ऐसे ही रखा है, उन्हें काटा नहीं है। इसके साथ ही यहाँ पे 4 से 5 मैंने डेट्स यानी कि खजूर के लिए हैं, उन्हें भी मैं सीड्स निकाल के ऐसे छोटा-छोटा काट रही हूँ। इसकी जगह आप छुआरे भी ले सकते हैं, लेकिन छुआरों को भी आपको भिगोना पड़ेगा गर्म पानी में क्योंकि वो काफ़ी टाइट होते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने ड्राई फ्रूट्स काट लिए हैं। अब दूसरी कढ़ाई में मैंने 2 से 3 चम्मच घी के लिए हैं। घी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। घी जैसे ही गर्म होगा, जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो सारे के सारे हम इसमें डाल देंगे। बादाम, पिस्ता, इसके साथ ही काजू, चिरौंजी, इन सब के पानी वगैरह हमने निकाल दिया था, किशमिश और इसके साथ ही जो डेट्स हमने काट कर रखे थे वो भी हम इसमें डाल रहे हैं। लगभग 2 से 3 मिनट के लिए हमें ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करना है। जो फ्लेम है इस टाइम पर लो से मीडियम पर रहेगा। ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करने से जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए इन्हें रोस्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये देखिए ये हो गया है। इस टाइम पर हम क्या करेंगे कि इन्हें बाहर निकाल देंगे। जितना भी एक्स्ट्रा घी है वो हम कढ़ाई में ही छोड़ देंगे और ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको इस तरीके से हम बाहर निकाल देंगे और रख देंगे साइड में। अब ये जो सेम घी है इसमें हम डाल देंगे सेवई। ये बारीक वाली सेवई है, लगभग आधा कप मैंने इस्तेमाल की है।
अब इसे भी हम रोस्ट करेंगे। तो इसे भी भुनने में दो से तीन मिनट का ही समय लगता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो दो से तीन मिनट में ही हल्की हल्की सी इसकी खुशबू आने लग जाएगी और कलर भी इसका और थोड़ा डार्क हो जाएगा। इस पॉइंट पर मैं इसमें एक चौथाई कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल के बुरादे का डाल रही हूँ। इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट देता है ये नारियल का बुरादा। आप एक बार डाल कर देखिएगा अगर आप यूज़ नहीं करते हैं तो। जैसे ही ये हो जाएगा, नारियल के बुरादे को हमें ज़्यादा नहीं भुनना है, लगभग लगभग एक मिनट के लिए ही हमें भुनना है। इसके बाद जो दूध हमने काढ़ने के लिए रखा हुआ था, कम से कम सात आठ मिनट हमने इसे बहुत अच्छे से दूध को पकाया है। उसके बाद ये जो दूध है वो हम डाल देंगे इस कढ़ाई में। बहुत अच्छे से इसे मिक्स करेंगे ताकि जो सेवई और नारियल इसमें है वो पूरे दूध में बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाए। फ्लेम हमने अभी भी मीडियम पर ही रखा हुआ है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये मिक्स हो गया है। अब जैसे ये हो जाएगा, इसमें हम मीठे के लिए डाल देंगे चीनी। चीनी की जगह आप कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हैं, लेकिन फिर कंडेंस मिल्क आपको लास्ट में डालना होगा ड्राई फ्रूट्स के बाद। चीनी डालने के बाद भी हम इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए और पकाएंगे। इससे जो दूध है वो और भी गाढ़ा हो जाएगा, जो सेवई है वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी, थोड़ी-थोड़ी सी फूल भी जाएगी। तो चलिए इसे इसी तरीके से पाँच से सात मिनट हम पकने देते हैं, बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। तो देखिए सात आठ मिनट हमने इसे पकाया है, दूध जो है वो और गाढ़ा हो गया है, सेवई भी अच्छी सॉफ्ट हो गई है, फूल गई है। तो बस हमें इसे इतना ही रखना है, क्योंकि बाद में क्या होगा, ये जैसी ठंडा होगा ये और गाढ़ा होता चला जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे इलायची एक चम्मच, मैंने कूट कर रखी हुई थी। और इसके साथ ही यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट करके रखे हुए थे वो भी इसमें ही डाल देंगे। दोबारा से हम इसे मिक्स करेंगे। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद में इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक मिनट के लिए इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे, क्योंकि ज़्यादा पकाया तो ध्यान रखिएगा इसमें किशमिश है और किशमिश की वजह से दूध जो है वो फट सकता है, तो इसीलिए सिर्फ एक मिनट के लिए इसे मिक्स करेंगे। तो लीजिए हमारा बढ़िया सा sheer khurma बनकर तैयार है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी अभी जो है ये आपको काफ़ी पतला लग रहा है, लेकिन जैसे ही आप गैस को बंद करेंगे, पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ेंगे, पाँच मिनट के अंदर अंदर ही हल्का सा ये जब ठंडा होगा तो कंसिस्टेंसी जो है वो और गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए मैंने गैस बंद कर दिया था, इसे इसी में ही छोड़ दिया था पाँच सात मिनट ठंडा होने के लिए, और अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, एकदम परफेक्ट है। गरम पसंद है तो गरम खाइए और अगर ठंडी पसंद है तो फ्रिज में रख दीजिए और ठंडा ठंडा इसे सर्व कीजिए। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।